धर्मनगरी अयोध्या में मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु श्री राम का भव्य मंदिर निर्माण की प्रगति का कार्य तेजी से चल रहा है। वहीं मंदिर निर्माण की प्रगति को 2024 में होने वाले मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा से पहले पूरा किया जाना है, जिसको देखते हुए मंगलवार को राम मंदिर निर्माण कार्य का जायजा लेने मुख्य वित्त अधिकारी एलएनटी के आर शंकर रमन व एलएनटी के मुख्य परियो, परियोजना निदेशक बी के मेहता अयोध्या पहुँचे। उन्होंने राम जन्मभूमि परिसर में ट्रस्ट के पदाधिकारियों के साथ राम मंदिर निर्माण का जायजा लिया और मंदिर निर्माण कार्य को बारीकी से देखा। इस दौरान राम मंदिर निर्माण का जायजा लेने के बाद मुख्य वित्त अधिकारी एलएनटी के आर शंकर रमन ने बताया कि राम जन्मभूमि मंदिर प्रोजेक्ट नहीं, आध्यात्मिक यात्रा है। इस प्रोजेक्ट को अच्छे तरीके से करना यह हमारा धर्म है। हमारी टीम राम सेवक है। हम इतिहास में देश को योगदान दे रहे हैं। तो वहीं एलएनटी के मुख्य परियोजना निदेशक बीके मेहता ने कहा कि श्री राम जन्मभूमि मंदिर का निर्माण पुरानी तकनीक और नई तकनीक का समन्वय है। जितना रिसर्च श्री राम जन्मभूमि मंदिर के निर्माण को लेकर हुआ, उतना रिसर्च किसी और प्रोजेक्ट को लेकर नहीं हुआ है। उन्होंने कहा कि यह पूरा मंदिर एक हज़ार वर्ष के लिए डिजाइन किया गया है और इस पर कई निर्माण एजेंसियों ने मिलकर काम किया है। इतना रिसर्च कभी नहीं हुआ, हजार साल के लिए मंदिर है, ये उसी हिसाब से डिजाइन किया गया है।
सर ये प्रोजेक्ट सिर्फ प्रोजेक्ट नहीं है, ये स्पिरिचुअल जर्नी है और अच्छा प्रोजेक्ट ठीक से करना है हमारा धर्म है, बट इधर ब्रॉडर पर्पस मिला है हम लोग का एंड ये हिस्ट्री बनाने के लिए एक अपॉर्चुनिटी है। इतना आसानी से कंपनी से ये अपॉर्चुनिटी नहीं मिलता है। We feel very blessed and हमारा टीम है वो बिल्कुल राम सेवक है। They are working with lot of pride, emotion and we believe that we are contributing something to the country's history. ये अपॉर्चुनिटी हम लोग अच्छा करना है, वही हमारा एम्बिशन है। बाकी राम का आशीर्वाद।
सर तकनीक की बात सर तकनीक की बात करें तो कितना रिसर्च हुआ और इस इस तरह के जो मंदिर बन रहे हैं इसके पहले क्या क्या इमारतें इस तरह की बनी?
Thank you. सी क्या है, हर प्रोजेक्ट वो नया एक्सपीरियंस देता है, वो इंजीनियरिंगली चैलेंजिंग होता है। इधर इतना खूब एक्सकवेशन करना पड़ा था, इतना हेवी स्टोन्स यूज़ करना पड़ा था, उसमें कार्विंग जैसे काम है, ये सब सोफिस्टिकेटेड चीज़ है, नॉर्मल काम नहीं है। सो जो भी मुंबई एयरपोर्ट हो, दिल्ली एयरपोर्ट हो और पटेल का स्टैचू हो और अभी शंकराचार्य का स्टैचू हो रहा है और ये राम मंदिर, हर प्रोजेक्ट वो डिफरेंट चैलेंज देता है। बट बड़ी बात यही है दैट हर चैलेंज को हम लोग इंजीनियर का हेल्प से कॉन्कर करते हैं और अच्छा बनाते हैं फाइनली। सो टेक्निकली हम लोग को बहुत मिला सीखने के लिए ये प्रोजेक्ट में। शायद ये यूज़ करेंगे दूसरा प्रोजेक्ट।